So hey guys, welcome back to your channel. और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सर एक CMA की salary कितनी होती है, ठीक है। CMA की salary कितनी होती है as a fresher, as a थोड़ा एक्सपीरियंस, ठीक है। उसके बाद कुछ पोस्ट वाइज भी उनकी salary इंक्रीज़ होती है, कम होती है, क्या होती है पोस्ट वाइज salary, ठीक है। अब देखो इनके पोस्ट के हिसाब से भी इनकी salary मैं सारी चीज़ें डिटेल वाइज आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। देखो क्या होता है, career opportunities and salary after CMA। अगर आप एज ए फ्रेशर है, ठीक है, एज ए फ्रेशर अगर आप है तो क्या होगा इसमें, एज ए फ्रेशर में आपकी salary है 4 लाख से 5 लाख। ये क्या है आपकी एनुअली salary में बताने जा रहा हूँ। एनुअली salary आपकी 4 लाख से लेके 5 लाख की है, तो आपकी फ्रेशर है, एज ए फ्रेशर यानी लगते के साथ ही कम से कम 40,000 तो कम से कम आप कमाओगे ही कमाओगे स्टार्टिंग में, ठीक है। उसके बाद देखो क्या होता है, जब सीनियर लेवल पे कोई CMA हो जाता है, जैसे कि मैंने बताया आपको एक्सपीरियंस के साथ, ठीक है, तो वो कहाँ तक मतलब कितना तक कमाता है, स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ मैं, फ्रेशर 1-2 साल तक रहता है इंसान, ठीक है। उसके बाद कितनी salary होती है उनकी, 10 से 12 लाख के आसपास, ठीक है, 10 से 12 लाख के आसपास। तो आप इवेल्युएट करो कितना, यानी 1 लाख रुपए पर मंथ, ठीक है। ये क्या है CMA की salary, थोड़ा बहुत आपके पास एक्सपीरियंस होने के बाद, ठीक है, यानी आप एज ए फ्रेशर के साथ साथ आप ये मान के चलो 2-3 साल बाद आपका एक्सपीरियंस होगा, ठीक है, तो आप कहाँ तक पहुँच जाओगे, 10 लाख से 12 लाख के आसपास, ठीक है। अब देखो ये क्या एक्सप्लोर क्या करते हैं, ये completing the CMA course along with the salary क्या होती है, जॉब रोल प्रोवाइड करती है। क्या प्रोवाइड होती है एज ए क्या कहते हैं उसको, जॉब रोल, उनके जो पोस्ट होते हैं ना, पोस्ट के हिसाब से उनकी salary क्या होती है, ठीक है। अब ये देखो, अगर आप चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हो, ठीक है, सब देखो CMA डिपार्टमेंट अलग-अलग है CMA के अंदर भी, ठीक है, आप किस लाइन में काम करना चाहते हो तो वो लाइन वो है। देखो chief financial officer, financial analyst, corporate, मतलब ऐसे ऐसे बहुत सारे। अब देखो मैं बताता हूँ, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर यानी CFO, अगर आप CFO के रूप में अगर किसी कंपनी में काम करते हो तो आपकी जो एनुअल salary है वो एनुअल salary आपकी कहाँ तक जाएगी, 10.6 लाख पर एनम, ठीक है, 10.6 लाख पर एनम। ये किसकी, CFO की बात कर रहे हैं हम। फाइनेंशियल एनालिस्ट यानी फाइनेंशियल के तौर पे अगर आप काम कर रहे हैं कंपनी में तो चौदह, चौदह से 15 लाख के आसपास आपकी एनुअल इनकम होगी, ठीक है। कॉर्पोरेट कंट्रोलर, मतलब ये देखो लिस्ट देख लो आप, आपके लिए स्पेशली लिस्ट तैयार किया है मैंने। कॉर्पोरेट का, कॉर्पोरेट कंट्रोलर जो होते हैं उनकी salary कहाँ तक चलती है, देखो क्या होता है उनकी salary सेवन पॉइंट फोर से लेकर ट्वेल्व पॉइंट फाइव के आसपास। फाइनेंशियल कंट्रोलर सिक्स से फोर्टीन, ठीक है, यानी फाइनेंशियल कंट्रोल यानी फाइनेंशियली कैसे हम कंट्रोल करते हैं इन सब चीज़ों के लिए जो एक डिपार्टमेंट में फाइनेंशियल कंट्रोलर हमें चाहिए होता है, उनकी salary कितनी होती है, छः लाख से लेके चौदह लाख तक, ठीक है। ये छः लाख से चौदह लाख में किसकी बात कर रहा हूँ, ये फ्रेशर से लेके थोड़ा जो एक्सपीरियंस तक होते हैं ना वहाँ तक। अब ये एक्सपीरियंस वालों को भी छः लाख मिल सकते हैं, चौदह लाख भी मिल सकते हैं। कुछ आपके अंदर हुनर होना चाहिए, ठीक है। होता है ना कि मैं भी निकला, मेरे साथ मेरा दोस्त भी CMA निकल बन के निकला, ज़रूरी नहीं है कि मेरी भी salary सिक्स लाख पर एनम हो और उसकी भी सिक्स लाख पर एनम हो। हो सकता है उसकी टेन भी हो, या हो सकता है मेरा टेन हो उसका सिक्स हो, ठीक है, कुछ भी ऊपर नीचे हो सकता है। क्यों? क्योंकि हम दोनों का सोचने का तरीका अलग है, हमारा माइंड सेटअप अलग है, सब कुछ हमारा अलग अलग, ठीक है। तो उस हिसाब से भी क्या होती है, इन, जो आप इंटरव्यू भी देने जाते हो तो वहाँ आपका जो है ना मेंटलिटी वहाँ पे चेक होता है कि इंसान कितना कुछ नॉलेज है इसके पास, ठीक है। तो नॉलेज बेस पे भी बहुत सी चीज़ें होती है। चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर ये फिफ्टी लाख पर एनम। हाँ, अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि यार फिफ्टी लाख पर एनम यानी मुझे तो फिर ये सी आई ओ ही बनना है, चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर बनना है, ठीक है। तो यार आप बन सकते हो, ठीक है। आप ये आपके अंदर की जो ये क्या कहते हैं, अभिलाषा कहते हैं, अभिलाषा के रूप में भी आप ये सब चीज़ें कर सकते हो कि भाई salary के बेस पे भी कर सकते हो। आपकी सबसे ज़्यादा salary जिसकी होगी उसी की तैयारी करेंगे हम, उसकी ये पाँच लाख जैसे ये इंटरनल ऑडिटर ये नहीं करेंगे हम पाँच लाख कहाँ पाँच लाख कहाँ पचास लाख, ठीक है। तो मैं आपको ये कुछ डिटेल्स बता रहा हूँ बस, ठीक है। कॉस्ट अकाउंटेंट की salary कितनी होगी, seven point zero five. Sir cost accountant की salary क्या मतलब होती है, हमारा हम हमारा तो नाम ही है कॉस्ट अकाउंटेंट। तो यार CMA का मतलब क्या होता है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, यानी इसके अंदर कॉस्ट अकाउंटेंट के साथ साथ मैनेजमेंट अकाउंटेंट के साथ साथ C I O, corporate controller, financial controller, ये सब फाइनेंस मैनेजर, इनकी salary कितनी टेन पॉइंट एट सिक्स। तो ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो विद पोस्ट और वैसे कितनी इनकी फ्रेशर की salary कितनी होती है, चार लाख से पाँच लाख के बीच में ये क्या होती है, इनकी salary रहती है, ठीक है। तो गाइज होप करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। पसंद किया आपके लिए मैं ऐसी सी वीडियो बनाता रहता हूँ। कमेंट में बता दिया करो यार कि मतलब अगला टॉपिक सर कौन सा रखूँ, मतलब कौन सा रहेगा या ये वो, जो कमेंट में सबसे ज़्यादा होते हैं ना बच्चों के वो होंगे कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ, मैं उसी वीडियो उसी टॉपिक पे वीडियो बनाया करूँगा, ठीक है। तो देखो ये आज की वीडियो मैंने बनाया है salary के ऊपर कि CMA की मतलब salary कितनी होती है, फ्रेशर और एक्सपीरियंस क्या पोस्ट होते हैं, ठीक है। ये बन, ये मैंने बताया। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपने अभी तक ढीठता अपनी ख़त्म नहीं की है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं किया तो अभी के अभी उस लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.